आप लोग देख रहे हैं JK Media और अब तक की जो बड़ी खबर आ रही है ये राजौरी दरहाल इलाके से आ रही है। राजौरी का जो दरहाल इलाका है वहाँ पर जो है आज देर रात जो है एक ऑटो जो है वो दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, जिसके अंदर कुछ लोग थे और उनमें जो लगभग छः के करीब लोगों की जो है मृत्यु हो गई है और एक जो है उसके अंदर घायल है। ये एक बड़ा ही दुखद समाचार है। ये मैजिक ऑटो है जो कि खाई में गिर जाता है, जिसके अंदर जो है लगभग छः लोगों की मृत्यु हो गई। पहले खबर ये आ रही थी कि पाँच लोगों की मृत्यु हुई है और दो लोग घायल हैं, लेकिन अब खबर ये आ रही है कि जो दो लोग घायल थे उनमें भी एक गंभीर रूप से घायल थे, उनकी भी मृत्यु हो गई है। तो लगभग छः लोगों की मृत्यु हो चुकी है राजौरी इलाके में और ये एक बड़ा ही दुखद समाचार है। और एक एक आदमी जो है इसके अंदर घायल है, जो कि ये पूरी खबर आ रही है और उनका जो है उपचार फ़िलहाल चल रहा है। पुलिस ने मामला दर्ज भी कर लिया है, लेकिन अभी तक ये नहीं समझ आ रहा कि आखिरकार ये किस तरह से जो है खाई में गिर गया ऑटो। ऑटो जो मैजिक ऑटो है। और अगर बात की जाए तो जो छः लोगों की मृत्यु हुई है अभी उसके बारे में भी पूरी जानकारी फ़िलहाल नहीं है कि कहाँ रहने वाले तो राजौरी के थे, लेकिन अभी तक ये नहीं पता चल पाया है कि आखिरकार ये किस तरह से ये हादसा पेश आया। लेकिन एक खाई में गिर जाने से ये जो है बुरा हादसा पेश आया है। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ये जो इलाका है ये राजौरी का दरहाल इलाका है, जहाँ पर ये हादसा पेश आया है। अब मैं आपको तस्वीर भी दिखाना चाहूँगा। ये जो तस्वीर है ये इस ऑटो रिक्शा की तस्वीर है जो कि गिर गया, जो कि खाई में गिर जाता है और जिसके कारण जो है ये पूरा हादसा पेश आया। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ये जो इसके अंदर जो छः लोगों की मृत्यु हुई है, ये बड़ा ही एक दुखद समाचार है। और अगर बात की जाए पूरे इलाके की तो इस इलाके में इतने लोग जो हैं जो कि ख़ास करके बात की जाए इतने लोग जो हैं वहाँ पर आतंकवाद के चलते नहीं मारे जाते जितने लोग जो हैं आज इस एक्सीडेंट्स के ज़रिए मारे जा रहे हैं। ये कुछ तस्वीरें भी आई हैं जिनकी मृत्यु हुई है और बड़ा ही एक दुखद समाचार है जिसके लिए जितनी भी बात की जाए कम है, क्योंकि बड़ी चीज़ ये है कि आज कहीं ना कहीं एक्सीडेंट्स इतने ज़्यादा हो रहे हैं जिससे कि रोज़ाना की ये बात है कि रोड एक्सीडेंट में इतने लोगों की मृत्यु हो जाती है। पिछले दिनों भी इसी इलाके में लगभग पुंछ के आसपास जो है एक हादसा हुआ, उसके अंदर कुछ लोगों की मृत्यु हो गई। दो दिन पहले की बात है, फिर कुछ लोगों की मृत्यु हो गई। आज छः, पाँच के करीब, पाँच से छः लोगों की मृत्यु हो गई। तो एक ये बड़ा ही दुखद समाचार है। कहीं ना कहीं ये जो ये जो हादसे हो रहे हैं, सड़क हादसे हो रहे हैं, इनके ऊपर लगाम लगानी चाहिए और देखना चाहिए कि किस तरह से इन हादसों को हम लोग रोक सकते हैं। लेकिन बड़ी चीज़ ये है, कहीं ना कहीं चूक हो रही है, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन में हो, ताकि जिससे कि कहीं ना कहीं ये हादसे रुक नहीं पा रहे हैं। ये एक बड़ा ही दुखद समाचार है राजौरी के दरहाल इलाके में, जहां पर छः लोगों की मृत्यु हो गई है एक सड़क हादसे में। देखते रहें JK media.
ਉਹ ਸਾਲਿਆ ਬਾਹਰ।